मेरे प्यारे देश स्वासियों, आजकल हमारे देश में जम्मु कश्मीर की खूब चर्चा होती है, कभी बढ़ते परियतन के कारण, तो कभी G20 के शांदार आयोजनों के कारण कुछ समय पहले मैंने मन की बात में आपको बताया था कि कैसे कश्मीर के नादुरू देश के भार भी पसंद किये जा रहे हैं, अब जम्मु कश्मीर के बारा मुला जिले के लोगों ने एक कमाल कर दिखाया है, बारा मुला में खेती बारी तो काफी समय से होती है, लेकिन यह यहां दूद की कमी रहती थी, बारा मुला के लोगों ने इस चुनवती को एक आउसर के रुप में लिया, यहां बड़ी संध्या में लोगों ने डेरी का काम शुरू किया, इस काम में सबसे आगे यहां की महिलाया आई, जैसे कि एक बहन है इश्रत नभी, इश्रत एक ग् एक सो पचास लिटर दूद की विक्री हो रही है, ऐसे ही सोपोर के एक साती है वसीम अनायत, वसीम के पास दो दरजन से ज़्यादा पशु है और वो हर दिन दो सो लिटर से ज़्यादा दूद बेचते हैं, एक और युवा, आबिध हुसेन भी डेरी का काम कर रहे हैं, इन इसे लोगों के महनत की वज़े से ही, आज बारा मुला में हर रोज साड़े पांच लाख लिटर दूद उत्पादन हो रहा है, पूरा बारा मुला एक नई स्वेत क्रांती की पहचान बन रहा है, पिछले धाई तीन वर्सों में यहां पांच सो से ज़्यादा डेरी इंडि लगी है, बारा मुला के डेरी इंडिस्ट्री इस बात की गवाँ है कि हमारे देश का हर हिस्सा कितनी संभावनाओं से भरा हुआ है, किसी छेत्र के लोगों की सामुहिक इच्छा सकती कोई भी लक्ष प्राप्त करके दिखा सकती है